बोलो श्री Prannath प्यारे की जय। बोलो श्री Satguru महाराज की जय। चर्चा प्रारंभ होत है, सुनो साथ चित दे। भजो राज श्यामा श्री Prannath, सखी जीवन हमारो ए। श्री महामति कहे साथ जी, भया चर्चा का बखत। अब तुम सुनियो चित दे, लाल आगे आए बैठे न तखत। लाल आगे आए बैठे न तखत। श्री महामति कहे ए मोमिनो, याद करो शुक्राना। मेहर करी तुम ऊपर, तुम्हारी सिफत करे सुभाना। तुम्हारी सिफत करे सुभाना। श्री श्री जी की आठ पर की वृत्त जो श्री पद्मावतीपुरी में भई सो शुरू। अव्वल हक के दिल में। सभी सुंदर साथ को मेरा प्रणाम। धाम धनी स्थिराज जी श्री लाल दास जी के धाम हृदय में विराजमान होकर ये बीतक का वर्णन करवा रहे हैं, जिसमें कल हमने सुना कि कैसे छत्रसाल जी की श्री जी से भेंट होती है और छत्रसाल जी कैसे अपना सर्वस्व न्यौछावर कर देते हैं श्री जी के ऊपर। और छत्रसाल जी ही पूर्ण पहचान करते हैं अक्षरातीत की, इसलिए उनको अमीरुल मोमिनीन कहा गया है। और कैसे पूर्ण ब्रह्म ब्रह्म से न्यारे स्तुति गाकर सबको समझाते हैं कि यहाँ पर जो आए हैं ये कोई साधु संत नहीं है। कौन है? पूर्ण ब्रह्म ब्रह्म से न्यारे हैं। और मेरी आत्मा का संबंध जान करके मुझे जगाने के लिए यहाँ पर सब सुंदर साथ के साथ आए हैं। और इसी अक्षरातीत की पूर्ण पहचान करके छत्रसाल जी ने वहाँ पर आरती उतारी थी।
अब आगे अष्टपहर की सेवा शुरू होती है, लेकिन यहाँ धामधनी कह रहे हैं ये मंगलाचरण है। मंगलाचरण जैसे कोई भी ग्रंथ प्रारंभ करने से पहले मंगलाचरण आता है, जिसमें कोई भी ग्रंथकार उस परमात्मा के भावों में खोकर ग्रंथ की रचना करता है। लेकिन यहाँ अक्षरातीत ने जिस तन में बैठकर लीला की, वो अष्टपहर की सेवा यहाँ शुरू होती है कि कैसे सुंदर साथ ने उस अक्षरातीत की सेवा की, क्योंकि सुंदर साथ ने पहचाना था कि जो हमारे सामने ये तन है, ये पांच तत्वों का तन नहीं है, इस तन में हमारे साक्षात धामधनी विराजमान है। और इसी भाव को लेकर सब सुंदर साथ श्री जी की सेवा करते हैं। यहाँ कह रहे हैं धामधनी अव्वल हक के दिल में, जैसे बीतक की शुरुआत में हम देखें तो महाकारण आता है। वैसे कारण क्या है? अक्षर ब्रह्म के दिल में जो रंग महल में लीला होती है वो देखने की इच्छा हुई, और सखियों के मन में जो माया का खेल है वो देखने की इच्छा हुई। ये क्या हो गया? कारण। लेकिन इसका भी कारण है, इस कारण का भी महाकारण है। क्या है कि राज्य को ही अपनी पूर्ण पहचान करानी थी, अपनी मेहर की पहचान करानी थी। एक पातशाही अर्ज की, दूजा वाहिदत का इश्क, सो दिखलावने रूहन को पहले दिल में लिया हक। ये बात राज्य ने पहले से ही दिल में ले ली थी, क्योंकि जब तक राज्य दिल में नहीं लेंगे सखियों के दिल में नहीं आएगी कोई भी बात। अक्षर ब्रह्म के दिल में भी कैसे आ सकती है? तो राज्य ने अपनी मेहर की पहचान कराने के लिए ही पहले दिल में ले लिया था। और जब हम यहाँ संसार के कष्टों को देखते हैं तो राज्य को हम कोसते हैं कि धामधनी आपने हमें कहाँ पर लाकर पटक दिया। लेकिन यदि हम वाणी को समझेंगे, अक्षरातीत की पहचान करेंगे, तब हमें पता चलेगा कि राज्य ने कौन सा खजाना लौटाने के लिए यहाँ पर हमें लाए हैं। ये हमारे पर निर्भर करता है कि हम कितनी राज्य की पहचान करते हैं और कितना उस खजाने को ले पाते हैं। क्योंकि जो बातें हम परम धाम में भी नहीं जानते थे वो बातें राज्य ने यहाँ लाकर खोल दी है, वाणी के माध्यम से अपना दिल खोलकर हमारे सामने रख दिया है। लेकिन अब हम उसमें से कितना ग्रहण करते हैं यह हमारे पर निर्भर करता है। ये सबसे पहले राज्य हमें जैसे ब्रज में लाए, ब्रज में ग्यारह साल बावन दिन लीला करने के बाद हम रास में गए।
रास में जाकर भी हमने यही कहा कि हवे वाला हूँ एटलू मांगू, खीण एक अलगा न थईए, जिहाँ अमने विरह नहीं चालो ते घर जइए। कि धामधनी हमें तो वहाँ ले चलो जहाँ पर आप और हम कभी जुदा न हो। धामधनी कहते हैं कि ऐसा तो केवल परम धाम है। हम परम धाम में जागृत होते हैं, जैसे ही जागृत होते हैं फिर राज्य से कहते हैं कि धामधनी आपने तो हमें इतना डर दिखाया था कि वहाँ जाकर आपको जन्म मरण देखना पड़ेगा, ऐसे ऐसे दुख होंगे, लेकिन ऐसा हमने कहीं भी नहीं देखा। तब फिर राज्य हमें पुनः इस खेल में लेकर आते हैं। और जब ब्रज में आए थे तो केवल ब्रज में थे, लेकिन इस समय अलग अलग जातियों में, अलग अलग प्रांतों में, कोई कहाँ है तो कोई कहाँ है, सब अलग अलग है। और राज्य यहाँ पर सुंदर साथ आकर ये भी भूल गए हैं कि हमारा मूल संबंध किससे है, सुंदर साथ से हमारा क्या संबंध है, इस बात को भी हम यहाँ आकर भूल गए हैं। और धाम धनी ने ही हमें वो सारी बातें याद दिलाई। इन स्वरूप की इन जुबान, ये जो अक्षरातीत का स्वरूप जो महामती जी के तन में राज्य विराजमान है, उस स्वरूप की क्या कह रहे हैं, इन स्वरूप की इन जुबान कहे न जाए सिफत, इसकी महिमा का बखान नहीं हो सकता। सागर सुख अनगिनती, धामधनी यहाँ पर जो सुख दे रहे हैं वो सागर के समान है, कोई जिसकी तुलना हम किसी से भी नहीं कर सकते। पल पल लेत सयन, और वो सुख कौन ले रहा है? सुंदर साथ। वो सुंदर साथ जो सेवा में शामिल है। एक पल सेवन की, यदि एक एक पल भी कोई राज्य की पहचान करके सेवा कर लेता है, सुख आवे न इन जुबान, उसको कितने सुख मिलेगा परम धाम का, इसका वर्णन मैं इस जुबान से नहीं कह सकती। ये बात पहले से धर्म ग्रंथों में वर्णन था कि कैसे कैसे ब्रह्ममुनि आएंगे और कैसे उस अक्षरातीत पर अपने आप को कुर्बान करेंगे। ता में सेवा करे जो संग चले, उसमें भी जो सेवा करके जिन्होंने अपना तन छोड़ दिया, ताकि सुमार न आवे सिफत, उन ब्रह्म मुनियों की महिमा का मैं वर्णन नहीं कर सकती।
सुंदर साथ जी, धामधनी भी हमें कह रहे हैं कि लाडलियाँ लाहूत की जाकी असल चौथे आसमान, बड़ी बड़ाई इनकी जाकी सिफत करे सुभान। अक्षरातीत भी हमारी महिमा का बखान करते हैं। और भी क्या कहा, कोट ब्रह्मांड जाके पलथे पैदा, सो भी चाहे हमारा दर्शन। जिस अक्षर ब्रह्म के पल मात्र से करोड़ों ब्रह्मांड उत्पन्न होते हैं और लय को प्राप्त होते हैं, वो अक्षर ब्रह्म भी उन ब्रह्म आत्माओं के दर्शन करना चाहते हैं। लेकिन क्या हमें अपने महत्व का पता है? ना तो हमने अपने आप को पहचाना है, न सुंदर साथ को पहचाना है कि अंदर इनके अंदर है कौन। जिन सुंदर साथ के बारे में श्री जी कहते हैं कि साथ के चरण धोए पीजिए ताको दिए में कष्ट, कि जिन सुंदर साथ के चरणों को धोकर जल पीना चाहिए था, उन सुंदर साथ को मैंने कष्ट दिए। जो जो प्रीत होते साथ में, त्यों त्यों मोहि को होते सुख। जो जो विरोध करते साथ में, अंत में वाही को जो है दुख। जैसे जैसे सुंदर साथ में प्रेम बढ़ता है, प्रेम भाव बढ़ता है, वैसे वैसे अक्षरातीत को अक्षरातीत प्रसन्न होते हैं। क्योंकि अक्षरातीत कभी दुखी नहीं होते हैं, लेकिन ब्रह्म आत्माओं के प्रेम को देखकर उनको प्रसन्नता होती है कि ये ब्रह्म आत्माएं इस खेल में आ करके भी कैसे यहाँ पर रह रही है। श्री जी की सेवा में सुंदर साथ तत्पर है। अष्टपहर की सेवा को समझने के लिए सबसे पहले हमें यह समझना होगा कि जैसे दिन और रात के चौबीस घंटे होते हैं, उन चौबीस घंटों में आठ पहर होते हैं। एक पहर कितने घंटे का होता है? तीन घंटे का एक पहर होता है। और उन, उन आठ पहर में चौंसठ घड़ियाँ होती है। एक घड़ी साढ़े बाईस मिनट की होती है। इस प्रकार आठ पहर और चौंसठ घड़ियाँ होती है रात और दिन की। यहाँ पर वर्णन आएगा कि, कि पहले पहर में, दूसरे पहर में, तीसरे पहर में, चौथे पहर में कैसे कैसे सुंदर साथ सेवा करते हैं। पहला पहर होता है छः से नौ का। छः से नौ बजे के बीच में सुंदर साथ कैसे कैसे श्री जी की सेवा करते हैं वो वर्णन हम सुनेंगे। सुंदर सेज स्वरूप की, जहाँ पर श्री जी पोड़ते हैं वहाँ क्या है? सुंदर सेज है।
अति प्यारी भरी नूर, यहाँ पर नूर नहीं आ सकता, लेकिन सुंदर साथ के अंदर वो भाव है। सुंदर साथ ये चाहते हैं कि जिस तन में अक्षरातीत विराजमान है उसको जरा सा भी कष्ट न हो। और यही उन्होंने पहचान की है कि यही अक्षरातीत है, यही है धनी धाम, यही मोहम्मद मेहंदी ईसा, यही पूरे मनोरथ काम, कि यही हमारे धाम के धनी है। क्योंकि हमें जो कुछ मिला है इस तन के माध्यम से मिला है, और ये तन अब केवल तन नहीं है, ये तो अक्षरातीत है। अत प्यारा लाल पलंग, पलंग है जिसकी लाल रंग का, उसमें पांच प्रकार की पट्टी है, पांच रंगों की। प्रेम प्रीत सो सेव ही, और वो जो सुंदर साथ सेवा करते हैं वो प्रेम और प्रीत से। ऐसा नहीं कि किसी को सेवा मिल गई तो जब जबरदस्ती निभा रहे हैं, उनके हृदय में भाव है, एक प्रेम है। और हर सुंदर साथ जिसको थोड़ी सी भी सेवा श्री जी की मिलती है वो थोड़ी सी भी सेवा करके खुश होता है कि आज मुझे धाम धनी की ये सेवा मिली। हर सेवा हर सुंदर साथ अपने समय से बारी बारी से करते हैं। सेज तलाई कोमल, सेज के ऊपर एक चद्दर है जो बहुत कोमल है। सिराने गाल मसूरिये, गाल मसूरिये कहते हैं जो एक छोटे से तकिया होता है जिसको गाल के नीचे रखकर सोते हैं। सुंदर साथ ने वो भी बना रखे हैं कि श्री जी को जरा सा भी कष्ट का अनुभव न हो, क्योंकि इस शरीर ने बहुत कष्टों को देखा है। श्री जी कहाँ से चले थे? सूरत से, जो पाँच सौ सुंदर साथ इकट्ठे हो गए थे, और वहाँ से श्री जी ने ये जागने का बीड़ा उठाया था। बिहारी जी को भी यही कहा था कि बिहारी जी, यदि हम अपने स्वार्थ के लिए ये कार्य करेंगे तो हम कभी भी सफल नहीं होंगे, और यदि हम सुंदर साथ की आत्मा को जागृत करने के लिए यदि ये कार्य करेंगे तो हमें हराने वाला कोई भी नहीं होगा, क्योंकि हम ये कार्य अपने स्वार्थ के लिए नहीं कर रहे, ये तो अक्षरातीत का काम है और हम तो अपना फर्ज निभा रहे हैं और हर सुंदर साथ को ये आत्मिक सुख देना चाहते हैं। सूरत से चले थे पन्ना पहुंचते पहुंचते कितने कष्टों का सेवन किया, कभी भिक्षा मांगी या कभी रहने को जगह नहीं मिली, कैसी कैसी स्थिति में पन्ना पहुंचे थे। अब जब पन्ना पहुंचे हैं तो सुंदर साथ पहचान करके श्री जी की सेवा कर रहे हैं। तो सुंदर साथ ये नहीं चाहते हैं कि जरा सा भी कष्ट का अनुभव श्री जी को हो। चारों पाए सेज बंध, पलंग के ऊपर जैसे गुदड़ी आदि बिछाई जाती है, उसके ऊपर चद्दर बिछाई जाती है और चद्दर के चारों कोनों पर चद्दर सेज बंद है जिसमें फूमक है। सेज बंद यानी कि कहीं भी चद्दर के अंदर सलवट न रह जाए, इसलिए चद्दर को चारों तरफ से बांध दिया जाता है। पलंग उठाए बिछावत, पलंग को कौन उठाता है और कौन बिछाता है? नारायण हर नंदन, नारायण भाई और हरनंदन भाई ये सेवा करते हैं। कोई दिन नाथे करी, कुछ दिन नाथा जोशी ये सेवा करते हैं। फेर के चित्त दे करी, और यही सेवा मथुरा भाई, गंगाराम भाई, परमानंद भाई और श्याम भाई भी इस सेवा में शामिल होते हैं। पलंग के चारों पायों की जगह पर चार डंडे बांध दिए जाते हैं, उसके ऊपर चंद्रवा बांधा जाता है। ये सुंदर साथ मानिक सेवे स्नेह सो, और मानिक भाई बहुत Prem से ये सेवा करते हैं। हजूर हाजिर रात दिन, और रात दिन श्री जी की सेवा में तत्पर रहते हैं कि कब श्री जी को किसी चीज़ की आवश्यकता पड़ जाए। जल अरोगावे छबीलदास, जल अरोगाने की सेवा छबीलदास जी करते हैं। छबीलदास कौन है? बिहारी जी की बहन है जमुना बाई, उनके सुपुत्र हैं छबीलदास, जो श्री जी की जल अरोगाने की सेवा करते हैं। पिछली रात रहे घड़ी दोए, जब श्री जी उठते हैं पलंग से, रात पूरी होने में दो घड़ी बाकी रहती है, यानी सवा पाँच बजे का समय होता है। उस समय छबीलदास जी जल लेकर आते हैं। पूर्वाई को राज ने, कुछ समय छबीलदास जी जल अरोगानी सेवा करते हैं। कुछ समय बाद श्री जी वही सेवा पूर्वाई को देते हैं। पाँव दाबन प्रातः को, और जब श्री जी की उम्र भी हो गई है। कई सुंदर साथ सुंदर साथ बहाना खोजते हैं कि कैसे भी हमें श्री जी की सेवा मिले, और कई सुंदर साथ उसमें चरण दबाने के लिए भी आते हैं। आवे अगरदास गुल जी, चरण दबाने कौन कौन आते हैं? अगरदास भाई और गुलजी भाई आते हैं। कभू कभू मावजी और कभी कभी मावजी भाई भी ये सेवा करने के लिए आते हैं। उठत पीऊ पलंग से, श्री जी अब पलंग से उठते हैं। सब हजूरी हाजिर रहे और सब सुंदर साथ सेवा वाले श्री जी के सामने खड़े होते हैं। जिसकी जिसकी जो सेवा होती है सब अपने अपनी सेवा में तत्पर होते हैं। कि सुंदर साथ का एक ही भाव है कि सुंदर साथ को भी कोई कष्ट न पहुँचे। अंगीठी इन समय, और इस समय अंगीठी लेकर बिहारी दास जी आते हैं और रोज श्री जी को तपाने की सेवा, यानी जब ठंडी होती है तो अंगीठी जलाकर वो गर्मी करते हैं। रुमाल रतन बाई का, रतन बाई क्या करती है, गर्म पानी में रुमाल को भिगोती है और श्री जी को देती है, जिसको लेकर श्री जी अपने नेत्र पहुंचते हैं। कुछ सुंदर साथ आकर यहाँ तीजी भूमि की पड़साल का गायन करते हैं। रिझावत है श्री राज को, मधुर स्वर में गाकर अक्षरातीत को सुंदर साथ जी रिझाते हैं। बिहारी दास सेवा करी, अंगीठी तपाने की सेवा बिहारी जी करते हैं। दोनों समय, सुबह और यानी रात को और सुबह, दोनों समय अंगीठी को लेकर आते हैं और श्री जी को तपाते हैं। पहले मोजे पहनावत, सुंदर साथ श्री जी को कंढपी पहनाते हैं। उसके ऊपर पहले तो गोटा, उसके बाद कंढपी और उसके बाद मोजे भी पहनाते हैं। प्रेमदास चितल्याए, मोजे पहनाने की सेवा प्रेमदास जी करते हैं। पहने कभू पहने कुर्ती, और श्री जी कभी कुर्ता धारण करते हैं, जिसमें पहले कुर्ते उस प्रकार के होते हैं जिसमें रस्सी बांधने की होती थी, तो श्री जी कभी कभी ऐसा कुर्ता भी धारण करते हैं। और जब सर्दी का समय होता है तो कई सुंदर साथ श्री जी को नक्शकारी की हुई शॉल ओढ़ाते हैं, जिसमें जड़ी बूटे की नक्शकारी होती है।
प्रेमदास वस्त्र पहनावत, प्रेमदास जी को वस्त्र पहनाने की सेवा करते हैं। लाल बाई कस बांधत, लाल बाई, लाल बाई कौन है? लालदास जी की धर्मपत्नी। श्री जी के कुर्ते का कस बांधती है। मकरंदास रहे भेले, और कभी कभी लाल बाई के साथ मकरंदास जी भी होते हैं। जब पहुँचे इत महाराज, जब महाराजा छत्रसाल जी आ जाते हैं तो वो भी श्री जी को श्रृंगार कराते हैं। बल्लभ जीवी प्रेम बाई, बल्लभ बाई, जीवी बाई और प्रेम बाई क्या सेवा करते हैं? बांधे चंद्रवा सेत खान, जब श्री जी देह क्रिया के लिए जाते हैं तो ये सुंदर साथ वहाँ पर चंद्रवा बांधते हैं। ये सेवा नित्य करें और एक दिन नहीं प्रतिदिन सुंदर साथ ये सेवा करते हैं। प्रातः समय पधारत, श्री जी सुबह के समय पधारते हैं। जब श्री जी देह क्रिया के लिए जाते हैं तो कई सुंदर साथ पावड़ा बिछाते हैं। सेत खानो घनश्याम को, और ये सेत खाना यानी देह क्रिया के स्थान की व्यवस्था कौन करते हैं? घनश्याम भाई। चरण दासी पन्ही, श्री जी को खड़ाऊ कौन पहनाते हैं? पहले रखी दास नारायण, पहले ये सेवा नारायण दास जी करते थे। कोई दिन मोहन रखी और बाद में फिर मोहन भाई ये सेवा करते हैं। फिर श्री राजे रिझ के, फिर राजी प्रसन्न होकर दई वल्लभ दास, वल्लभ दास जी को ये सेवा दे देते हैं। पावड़े बिछावत बकई, और बकई बाई पावड़े बिछाने की सेवा करती है। लोटा भर के ल्यावी, लोटा भर के जल शिवराम भाई लेकर आते हैं। दोनों समय वहाँ पर पानी रखते हैं। इत पलास के वृक्ष तले, पलास के वृक्ष के नीचे कौन रहते हैं? हरवंश देवकी रहे, हरवंश भाई और देवकी बाई ये क्या करते हैं? जो भी सुंदर साथ आते हैं उनको दातून देते हैं और गर्म पानी देते हैं। झाड़ी के अंदर गर्म पानी भर के रखते हैं और सब सुंदर साथ को देते हैं ताकि सब सुंदर साथ दातून पानी करते हैं। सूरजमुखी लिए खड़ा, जब श्री जी जाते हैं तो सूरजमुखी लेकर शेख बदल बाई खड़े होते हैं। अमोला प्रभावती, अमोला बाई और प्रभावती बाई मोरछल लेकर मोरछल डुलाते हैं। हरबंश के घर से फिरे, जब श्री जी हरवंश भाई के घर से लौटते हैं, चले पावड़े पर, श्री जी पावड़े पर चलते हैं और कई सुंदर साथ बीच में बातें करते हैं। तो श्री जी उनको हंसाते भी हैं, स्वयं भी हंसते हैं और सुंदर साथ को भी बातें करके हंसाते हैं। हाथ पकड़ बिठावत, और हाथ पकड़ के बिठाने की सेवा कौन करते हैं? धन बाई राम कुंवर, धन बाई और राम कुंवर भाई जब श्री जी आते हैं तो श्री जी को हाथ पकड़कर पलंग पर बिठाते हैं। चरण पछाल के तखत से श्री जी के चरणों को सुंदर साथ धोते हैं। बैठे चंदन चौकी पर, और श्री जी चंदन की चौकी पर विराजमान होते हैं। वहाँ पर सुंदर साथ सुगंधित तेल से श्री जी की मालिश करते हैं। छबीला अत छब सो, छबीलदास जी बहुत सजावट करके ल्याया कंचन मड़ियो दातुन, दातुन को एक सोने का जैसे उसमें मड़ा होता है उसके अंदर दातुन रख दिया जाता है, वो लाकर श्री जी को देते हैं। कौन? छबीलदास भाई। जल ताता सिरा समय, ताता सिरा यानी ठंडा और गर्म जल। चिलमची हाथ में, चिलमची जैसे पानी हाथ धोते हैं, जिसे पानी नीचे न गिरे तो उसको चिलमची जिसमें पानी रुक जाता है, वो चिलमची हाथ में लेकर कौन खड़ा होता है? नंद राम पकड़ बैठत, नंद राम भाई पकड़ कर बैठते हैं। श्रीराज हाथ पखालत, और श्रीराज श्री जी उसमें हाथ धोते हैं। शंकर बांटत चरणामृत, श्री जी हाथों को धोते हैं तो शंकर भाई उस चरणामृत को सब सुंदर साथ को बांटते हैं। श्रीराज स्नान करके, अब श्री जी स्नान करके कहाँ से आए तखत पर, अब श्री जी स्नान करके तखत पर आकर विराजमान होते हैं। इससे पहले चंदन का तिलक लगाते हैं श्री जी और सुंदर साथ को चितवन करके दिखाते हैं, यानी परम धाम के युगल स्वरूप का श्रृंगार वर्णन करके सब सुंदर साथ को चितवन करवाते हैं। साथ खड़ा सेवन को, और वहाँ सब सुंदर साथ सेवा के लिए खड़े होते हैं। जान अपनी आत्म, अक्षरातीत की अंगना अपने आप को मानकर सब सुंदर साथ सेवा में तत्पर होते हैं। रूपा बाई को रीछ के, रूपा बाई को श्री जी रीछ कर फुलमा बनाने की सेवा देते हैं। फुलमा बनाने की सेवा गुल मोहम्मद करते हैं और रूपा बाई श्री जी के लिए रोज हरड़े हरड़ लेकर आती है और श्री जी को आरोगा आरोगवाती है। आए मुकुंदास हाजिर, मुकुंदास जी आकर श्री जी के सम्मुख खड़े हो जाते हैं। चीरा बंधावे चौंप दे और श्री जी को पाग बंधवाते हैं। कुछ सुंदर साथ उनमें भी शामिल होते हैं। मुकुंदास जी के साथ और भी कई सुंदर साथ शामिल होते हैं। एक सुंदर साथ अगरदास भाई दर्पण लेकर खड़े होते हैं तो दूसरे मुकुंदास जी पाग का एक किनारा पकड़कर खड़े होते हैं। इस तरह हर सुंदर साथ सेवा में तत्पर है। चंद्रिका लटके सिर पर, चंद्रिका एक आभूषण होता है जो श्री जी सिर पर धारण करते हैं। बैठत चीरा बांध के, जब श्री जी पाग बांध कर बैठते हैं, उका ल्याया कलंगी, उस समय उका भाई कलंगी लेकर आते हैं और अपने हाथों से बनाकर लाते हैं जिसको श्री जी धारण करते हैं। झोली मया राम की, मया राम एक सुंदर साथ है जिन्होंने ऐसे कपड़े बनवा रखे हैं जिसमें कई जेब हैं और कई सामान है, जिसमें शैली है, सुमरनी है, या जो भी सामान की आवश्यकता होती है वो सारा सामान मयाराम भाई अपने साथ रखते हैं। जब श्री जी को आवश्यकता होती है तो श्री जी मयाराम भाई को बुलवाते हैं। श्री जी जो भी मांगते हैं मयाराम तुरंत निकाल के कहते हैं कि धामधनी ये लीजिए। सुई तागा कोकड़ी, मयाराम जी अपनी झोली में सुई धागा और कोकड़ी कहते हैं जो सूत का धागा का जो गुच्छा होता है उसको कोकड़ी कहते हैं, वो भी अपने साथ रखते हैं। और भी कई जैसे लौंग, इलायची, जावित्री आदि कई चीज़ें अपने साथ रखते हैं और जिसको जो चाहिए वो देते हैं। इत महाराजा आवत, छत्रसाल जी पहुंच जाते हैं तो पहनावत है श्रृंगार, और श्री जी को श्रृंगार कराते हैं। अपने आभूषण छत्रसाल जी श्री जी को पहनाते हैं। भूखन श्री बाईजी लियावत, और बाईजूराज भी आभूषणों को लेकर आती है। उमंग में दे चीत, और बाईजूराज बहुत प्रसन्न मन से आभूषण लेकर आती है। रकेबी रूपे की, रकेबी कहते हैं प्लेट को, यानी थाली, चांदी की थाली में भर ल्यावत भूखन, आभूषण भर के बाईजूराज जी लाती है। रुमाल ढांप के ल्यावत, आभूषण को चांदी की थाली में रखकर ऊपर रुमाल से ढांप कर बाईजूराज लेकर आती है। माला दो मोतिन की, उसमें दो मोतियों की माला होती है। सोने की सांकली यानी जंजीर भी होती है, और भी कई आभूषण जिसमें होते हैं। पहनाए भूखन पीछे फिरे, बाईजूराज जी श्री जी को आभूषण पहनाकर जब लौटती है। राजभोग अरोगावत, यहाँ श्री जी को प्रातरास जिसको नाश्ता कहते हैं अरोगाया जाता है, जिसको बाल भोग भी कहते हैं। आई जी अरोगावने, आई जी जो बाईजूराज जी की माता जी है वो ल्याई बाल भोग, वो बाल भोग में मूंग इत्यादि लेकर आती है और श्री जी को आरोगाती है। ले ले दौड़े और कोई और भी कई सुंदर सा सामग्री लेकर दौड़ते हैं। कोई कुछ लेकर आ रहा है, कोई कुछ लेकर आ रहा है। सबके मन में ये भाव है कि श्री जी हमारा भी कुछ आरोग्य, और श्री जी सबकी भावनाओं को रखने के लिए सबका थोड़ा थोड़ा ग्रहण करते हैं। आसबाई अर्ज करे, आसबाई कौन है? लाल दास जी। लाल दास जी श्री जी को आकर अर्जी करते हैं, पधारो घर मानिक, कि श्री जी अब मानिक भाई के घर चलिए। श्री राज रीझ के बोलत, श्री जी रीझ करके कहते हैं, आई बाई बुजरक, आई बाई बुजुर्ग, बुजुर्ग कहते हैं श्रेष्ठ। सुंदर साथ में कोई भेद नहीं है, कोई छोटा बड़ा नहीं है, लेकिन ये माया का खेल देखने के लिए हम आए हैं, तो यहाँ पर जो जितनी कुर्बानी करेगा उसको उतनी शोभा मिलेगी। परम धाम में सब समान है, लेकिन यहाँ पर आत्मा तो सबकी एक है, लेकिन यहाँ पर जीव कुर्बानी कर रहा है। और लालदास जी ने अपने आप को श्री जी पर न्यौछावर कर दिया है। कई जैसे सुंदर साथ को कई सेवा में कभी कभी कोई दिक्कत भी होती थी, तो लालदास जी ने छत्तीस कारखाने बनाकर उन सब सुंदर साथ को सेवा में लगा दिया और किसी को कोई भी तकलीफ नहीं। लालदास जी हमेशा श्री जी के समक्ष उपस्थित होते हैं और सारी सेवाएं भी हो रही है। इसलिए धामधनी लालदास जी को आई बाई बुजुर्ग कहकर पुकारते हैं कि ये आत्मा महान है। पाँव तले पावड़ा, जब श्री जी मानिक भाई के घर जाते हैं तो यहाँ लाल बाई पावड़ा बिछाने की सेवा करती है। उनके साथ में और भी किशनी बाई आदि सहयोग करते हैं। उठत पलंग पर से धन बाई लेवे हाथ। जब श्री जी पलंग पर से उठते हैं तो धन बाई श्री जी का हाथ पकड़ती है। ऐसा नहीं है कि श्री जी उठने में असमर्थ है, लेकिन सुंदर साथ के अंदर ये भाव है, सुंदर साथ भाव से ये सेवा करते हैं। कोई हाथ पकड़ के बैठाता है तो कोई हाथ पकड़ के उठाता है। इस हाथ पकड़ के उठाने की सेवा में कभी लालदास जी भी शामिल होते हैं, कभी कभी महाराजा छत्रसाल जी भी आते हैं तो वो भी श्री जी को हाथ पकड़ के उठाने की सेवा करते हैं। लटके मटके चलत, श्री जी अपनी मस्ती भरी चाल में चलते हैं। संग वाणी गावन हार, और कई सुंदर साथ साथ में वाणी का भी गायन करते हैं। जोड़े मंदिर गंगादास का, गंगादास जी का जो स्थान है, तहाँ बिछोने सब साज, वहाँ पर बिछोने बिछाए जाते हैं। तहाँ विराजत राज, और वहाँ श्री जी विराजमान होते हैं। मोदी बड़ा बुलचंद, ये बुलचंद मोदी है जो बुजुर्ग सुंदर साथ है, वो श्री जी के साथ साथ चलते हैं। ठौर पहुँचे बोल ही, और जब श्री जी अपने स्थान पर पहुँचते हैं तो वो क्या कहते हैं? धाम धनी की जय। बुजुर्ग सुंदर साथ है, कोई और सेवा नहीं कर सकते हैं, तो क्या सेवा कर रहे हैं? जयकारा लगाने की सेवा है।
हर सुंदर साथ ने अपने आप को सेवा में लगाया हुआ है और सेवा करके सब प्रसन्न होते हैं कि हमारा सौभाग्य है कि हमें अक्षरातीत की सेवा करने को मिल रही है। पहले मोरछल में रहता था नंदराम। मोरछल डुलाने की सेवा में नंदराम भाई थे पहले। दूसरी तरफ केशवदास, एक तरफ नंदराम भाई रहते हैं और दूसरी तरफ केशव भाई रहते हैं। वल्लभदास के शामिल, और ये मोरछल डुलाने की सेवा में वल्लभदास भी शामिल होते हैं, बख्तावर भी शामिल होते हैं। इस टीचे के साथ सामने हमेशा उपस्थित होते हैं। अब श्री जी का चर्चा का समय होता है। सारे सुंदर साथ सामने बैठ जाते हैं। सामने मुरलीधर आसन किया और मुरलीधर भी श्री जी के सामने अपना आसन जमा लेते हैं। मुरलीधर एक ऐसे सुंदर साथ है जो एक बार बैठ जाते हैं तो ना तो अपना आसन आसन को हिलाते हैं, ना अपने नेत्र अपनी नज़र को श्री जी की नज़रों से हटाते हैं। श्री जी की नज़रों से नज़रें मिलाकर चर्चा सुनते हैं और जब तक चर्चा पूरी नहीं होती है तब तक मुरलीधर एक ही आसन में बैठे रहते हैं और अपने नेत्र को भी नहीं हटाते हैं। ऊपर पहर दिन के, अब जब पहर दिन चलता है, आए मानिक के घर से दोबारा श्री जी अब मानिक भाई के घर से लौटते हैं। छः से नौ बजे तक पहला पहर, अब दूसरा पहर शुरू होता है। दूसरा पहर नौ बजे से बारह बजे तक का है। दूसरे पहर में श्री जी चर्चा करके सुना रहे हैं सब सुंदर साथ को और धर्म ग्रंथों की साक्षियाँ देखकर सबको समझाते हैं कि सुंदर साथ जी कैसे कैसे हमारी साक्षियाँ धर्म ग्रंथों में हैं। दो बाजू पलंग के, और जब श्री जी चर्चा करते हैं तो पलंग के दोनों तरफ, एक तरफ लालदास जी बैठते हैं और एक तरफ केशवदास जी बैठते हैं। दोनों कते पक्ष और Veda पक्ष दोनों प्रकार के ग्रंथ होते हैं जिसका अर्थ श्री जी समझाते हैं और दोनों को मिला के समझाते हैं कि सुंदर साथ जी कैसे हिंदुओं के धर्म ग्रंथों में जिसको क्षर अक्षर अक्षरातीत कहा है उसी को कते पक्ष में ला इल्ला इलिल्ला कहा है, जिसको मृत्युलोक, वैकुंठ, अक्षरधाम और परमधाम जिसको हिंदुओं के ग्रंथों में कहा है, उसी को कते पक्ष में क्या कहा है? नासुत, मलकुत, जबरूत और लाहूत। ये सारे धर्म ग्रंथों के जो रहस्य है श्री जी एक करके सब सुंदर साथ को समझाते हैं। राज हेत कर कहते हैं, श्री जी प्रेम से कहते हैं, काका बुलाओ सिताब। ये जयंती काका एक सुंदर साथ है जो सारे धर्म ग्रंथों को अपने पास रखते हैं। उनको जब श्री जी कहते हैं कि जयंती काका को बुलाओ तो सुंदर साथ उनको बुलाते हैं। दो बाजू रहला धरे, श्री जी के दोनों तरफ रहलों के ऊपर धर्म ग्रंथ रखे होते हैं और ये धर्म ग्रंथ रखने की सेवा जयंती काका करते हैं। जयंती काका के हृदय में भी एक ही भाव है कि कैसे मैं अक्षरातीत को रिझाऊं। हजूर हमेशा रहते हैं और जयंती काका एक सेवा और करते हैं, पैसे रखने की। पैसे अपने पास रखते हैं। जब किसी सुंदर साथ को या किसी को आवश्यकता होती है तो श्री जी जयंती काका को बुलाते हैं और जिसको पैसे देने के लिए कहते हैं जयंती काका उनको देते हैं। सुंदर साथ के हृदय में ये नहीं कि हम सेवा लेकर एक अपना अधिकार जमा लें, उनके हृदय में एक ही भाव है कि कैसे हम सुंदर साथ की सेवा करें। और जब कोई सुंदर साथ सेवा नहीं कर पाता है तो श्री जी को जाके प्रार्थना करते हैं कि धामधनी ये सेवा मेरे से नहीं हो पा रही है, आप ये सेवा दूसरे सुंदर साथ को दे दीजिए ताकि मेरी वजह से किसी सुंदर साथ को कष्ट ना हो। इधर जयंती काका पैसे देने की सेवा करते हैं और जिसको आवश्यकता होती है उनको देते हैं। बागची ले आवत, बागची भाई क्या लेकर आते हैं? आगे धरे जंगोटा। जंगोटा कहते हैं ऐसे हाथ रखने का एक लकड़ी का होता है जो श्री जी को देते हैं, श्री जी जिस पर हाथ रखकर बैठते हैं। श्री राज रीझ के लेवत, बागजी भाई जब जंगोटा लाकर देते हैं तो अक्षरातीत रीझ कर उसको लेते हैं। और जब बैठते बैठते श्री जी को अधिक थकान, फिर कई कई घंटे बैठना पड़ता है, तो श्री जी उसका सहारा लेते हैं। पंजा बनमाली दास का, बनमाली दास एक सुंदर साथ। कभी कभी जब चर्चा करते करते जैसे श्री जी को खुजाना पड़ता है कभी कभी हाथ से। बनमाली दास बनमाली दास जब देखते हैं तो श्री जी जहाँ हाथ पहुँचाना चाहते वहाँ हाथ नहीं पहुँचता है, तो बनमाली दास ने एक पंजा बना दिया ताकि श्री जी को पीठ खुजाने में दिक्कत ना हो। कैसे भाव है सुंदर साथ के। धुंधराए तफसीर ले, और धुंधराए भाई तफसीर लेकर श्री जी को सुनाते हैं। कई सुंदर साथ जब श्री जी चर्चा करते हैं तो उस चर्चा को लिखते हैं ताकि आने वाले सुंदर साथ को ये काम आए। और बानी साथ ले खड़े, और कई सुंदर साथ सामने खड़े खड़े यानी तत्पर रहते हैं कि कब श्री जी कौन सा महत्वपूर्ण बात कहें उसको हम लिखें। जो भी श्री जी कहते हैं उसको लिखकर सुरक्षित रख लेते हैं। भागवत गीता के श्री जी गीता और भागवत के रहस्य कार्ड दिखावे राज। धामधनी भागवत के अंदर क्या है, कौन सा रहस्य है, ये भी सुंदर साथ को बताते हैं। गीता के अंदर क्या बात कही गई है हमारे लिए, ये भी सुंदर साथ को श्री जी समझाते हैं। श्री महाराजा आवत, और जब महाराजा छत्रसाल जी आते हैं तो वो भी चर्चा में बैठते हैं। श्रवणा देत स्नेह सो, और बहुत प्रेम से चर्चा सुनते हैं। नफा पावे खलक इन समय, खलक जो आम लोग होते हैं उनको भी लाभ पहुंचता है, क्योंकि ये वाणी केवल सुंदर साथ के लिए नहीं है। बीतक में क्या कहा है, जो दृष्टि सुपन्न जीव की नहीं लिखी मैंने लगार, सो दृष्टि अखंड सुख में पहुंची नूर के पार। कि जो जीव कभी भी भव सागर से पार नहीं हो सकता था, वो जीव भी आज इस वाणी के आने से ज्ञान को ग्रहण कर रहा है और वो जीव भी परम धाम की बातें सुन रहा है। तो सब सबसे ज़्यादा नफ़ा किसको होता है? नफ़ा पावे खलक इनसे, आम खलक को अधिक लाभ पहुंचता है। श्री मुख से चर्चा करे, श्री जी अपने मुखारविंद से जब चर्चा करते हैं, अति मीठी रसनाएं बेन, अति मीठे वचनों से, क्योंकि जब हृदय में प्रेम होता है तो बाहर भी प्रेम ही झलकता है। अक्षरातीत के दिल में सुंदर साथ के लिए कितना प्रेम है, तो जब श्री जी चर्चा करेंगे तो वो प्रेम क्यों नहीं झलकेगा। उस श्री जी बहुत मीठी जुबान से, मीठे वचनों से सुंदर साथ को समझाते हैं। दे साख Veda कतेब की, और Veda और कतेब दोनों पक्षों की साक्षियाँ देते हैं। अत देत सुख चैन, और जो सुंदर साथ ये चर्चा सुनते हैं उनके हृदय को चैन मिलता है, सुकून पहुंचता है, क्योंकि अक्षरातीत की चर्चा सुनकर किसको चैन नहीं मिलेगा। सन्मुख श्रवण देते हैं और यहाँ पर मुरलीदास जी के सामने बैठकर चर्चा सुनते हैं। दिल दरियाव खुलत है, और जब श्री जी देखते हैं कि सुंदर साथ इतनी निष्ठा से सुन रहे हैं, श्री जी जैसे जैसे चर्चा करते जाते हैं वैसे और भेदों को खोलते जाते हैं। दिल दरियाव खुलत है, कई लहरा उठत तरंग, और नए नए प्रकार से श्री जी भी सुंदर साथ को रिझाते हैं और सुंदर साथ भी श्री जी को रिझाते हैं। सुंदर साथ सेवा करके श्री जी को रिझाना चाहते हैं। श्री जी उनको नए नए वचनों को धर्म ग्रंथ, नए नए वचनों के द्वारा धर्म ग्रंथों की साक्षियाँ देकर उनको रिझाते हैं। कई साखें शास्त्रन की, और श्री जी यहाँ और भी कई धर्म ग्रंथों की साक्षियाँ देते हैं, भागवत की भी साक्षी देते हैं। और भागवत के जो चालीस प्रश्न हैं, जैसे मोह क्या पदार्थ है, मोह किसको हुआ है, ये चालीस प्रश्न हैं जो बीतक की टीका है जिसमें स्वामी जी ने दिए हुए हैं अंतिम में। श्री जी इन चालीस प्रश्नों के बारे में भी सुंदर साथ को समझाते हैं। और साखें कई बार की, और भी कई बारीक निशान जो होते हैं, खोज के किरंतन, और भी कई साधु संतों की वाणियाँ होती है, उनकी भी साक्षी देखकर श्री जी सुंदर साथ को समझाते हैं। चर्चा चित्त दे होते हैं, अक्षरातीत चित्त देकर चर्चा करते हैं और सब सुंदर साथ बहुत मगन होकर सुनते हैं। कहाँ कहूँ इन जुबान की, और जब श्री जी चर्चा करते हैं मीठी रचना रचना से, उस जुबान का मैं क्या वर्णन करूँ। जो हेत कर फुरमाए, धामधनी बहुत प्रेम से वचन बोलते हैं। धामधनी निज धाम को, और श्री जी परम धाम के पच्चीस पक्षों का भी वर्णन करते हैं। सुख बतावत धाम को, श्री जी बताते हैं कि परम धाम में कौन से अखंड सुख है जिसको छोड़कर हम यहाँ पर आए हैं। कैसे पुखराज पहाड़ का सुख है, कैसे होज कोसर में कभी घूमने जाते थे, कभी पश्चिम की चौगान में, कभी चौबीस हांस के महल में, कभी मानिक पहाड़, कभी सागरों में या कभी कहाँ, ये सारे सुख धामधनी वर्णन करके सुंदर साथ को बताते हैं। और क्या कहते हैं, दुख बतावत खेल। कि सुंदर साथ जी परम धाम के कौन से सुखों को हम छोड़कर आए हैं और यहाँ पर क्या है, दुख ही दुख है। क्योंकि यहाँ पर केवल हमें प्रतीत हो रहा है कि सुख है, लेकिन है क्या, दुख। उपनिषद ने इसी बात को कहा था कि तम आत्मस्थम ये अनुपश्यन्ति धीरा तेषाम सुखम शाश्वतम न इतरेषाम। कि जो उस परमात्मा का ध्यान करता है उसके पास सच्चा सुख है, उसके अलावा कोई भी प्राणी संसार में सुखी नहीं है। क्योंकि बाकी लोग केवल सुखों के पीछे भाग रहे हैं, लेकिन मिलता कुछ नहीं है। क्या है, एक आशा है, एक आशा घेरे हुए है कि अभी नहीं मिला तो बाद में मिल जाएगा, यानी इस चीज़ में नहीं मिला तो इस चीज़ में मिल जाएगा। और इसी तरह हमारा सारा जीवन बीत जाता है, लेकिन वो क्षण कभी नहीं आता, वो सुख कभी नहीं मिलता। क्यों नहीं मिलता? क्योंकि वो सुख उसमें है ही नहीं। जैसे बालू के अंदर से हम कभी तेल नहीं निकाल सकते, उसी तरह हम संसार में कितना भी हम सुख पाने का प्रयास करें तो हमें सुख मिलने वाला नहीं है। क्योंकि भौतिक चीज़ों के पीछे भागकर हम सुख लेना चाहते हैं और उन चीज़ों में सुख है ही नहीं। सुख कहाँ है? धाम धनी के चरणों में। और जिसने उस धाम धनी से अपना संबंध जोड़ा है, जो अक्षरातीत का ध्यान करता है, उसी के पास ही सच्चा सुख है और सच्ची शांति है। उसके अलावा किसी के पास भी सुख नहीं है। धामधनी बताते हैं कि सुंदर साथ जी, दुख बतावत खेल के खेल में कैसे हम दुखी हो रहे हैं, और दुखी हम इसलिए हो रहे हैं कि हमें माया के सुखों की चाहना है। जिस दिन हम इन माया के सुखों की चाहनाओं को छोड़कर धामधनी की तरफ लग जाएंगे, उस दिन हम कभी दुखी नहीं होंगे। लेकिन जब तक हम इस संसार के सुखों के पीछे भागेंगे तब तक हमें दुखी होना पड़ेगा, क्योंकि संसार में क्या है, दुख के अलावा और कुछ नहीं है। तुम नहीं इन खेल करे खेल के, श्री जी कहते हैं कि सुंदर साथ जी आप इस खेल के नहीं हो, तुम तो खेल देखने के लिए आए हो। तुम आया छल देखने भील गैया माहे छल। खेल करने के लिए नहीं, तुम छल देखने के लिए आए हुए हो, लेकिन यहाँ आकर तुम खेल करने में मस्त हो गए हो और यहाँ आकर तुमने मुझे भी भुला दिया। क्या वादा किया था हम हमने परम धाम में कि धाम धनी एक बार तो क्या सौ बार भी आप अजमा कर देखो, लेकिन हम आपको नहीं भूलेंगे। लेकिन यहाँ जब हम अपनी दिनचर्या को देखते हैं तो क्या है, राज्य को याद करने के लिए भी हमारे पास समय नहीं है। संसार के सारे काम करने के लिए हमारे पास समय होता है, लेकिन जहाँ राज्य को याद करने की बात आती है तो हमारे पास क्या होते हैं, बहाने। अभी ये काम है, अभी ये काम है, अभी ये काम है। पर बहाना बहाने बना करके हम किसको ठग रहे हैं? राज्य को हम धोखा नहीं दे सकते। क्या कहा है, धनी न जाए किनको धूत्यो। राज्य को हम कभी नहीं ठग सकते। राज्य क्या कहते हैं, तन की जाने मन की जाने जाने दिल की चोरी, उस साहेब से क्या छिपा है जिसके हाथ में सचराचर की डोरी। राज्य तो देख रहे हैं कि रूहो तुम क्या कर रहे हो, कि कैसे बहाना बना रहे हो, और बहाने बना करके हम अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी मार रहे हैं। क्यों? क्योंकि समय तो हमारे पास होता है। यहाँ इतने सुंदर साथ बैठे हैं, विचार करके देखें, क्या वास्तव में हमारे पास समय नहीं होता है? समय तो हमारे पास होता है, लेकिन हम कुछ करना नहीं चाहते। हम ये बाट देखकर बैठे रहते हैं कि राज्य की मेहर होगी तो सब हो जाएगा। क्या राज्य की मेहर नहीं हुई है हमारे ऊपर? यदि राज्य की मेहर नहीं होती तो आज हम यहाँ नहीं होते। राज्य की मेहर नहीं होती तो ये वाणी हमें नहीं मिली होती और आज हम अक्षरातीत के चरणों में नहीं होते। राज्य ने तो अपना सब कुछ लुटा दिया है वाणी के माध्यम से हमारे लिए, लेकिन उस वाणी को हम कितना ग्रहण करते हैं, कितना उस वाणी पर चलते हैं, ये हमारे पर निर्भर करता है। और हम ये बाट न देखें कि राज्य की मेहर होगी तभी हम कुछ करेंगे। राज्य की मेहर तो हो गई है और पल पल राज्य की मेहर बरस रही है, लेकिन हम अपने आलस्य को छोड़कर आगे बढ़े, क्योंकि जो भी ब्रह्म आत्मा होगी वो कभी भी ये बाट देखकर नहीं बैठेगी। हुक्म के सी दोस्ते पेट न सके मोमिन।
तो धामधनी यही बता रहे हैं कि सुंदर साथ जी, तुम ना ही इन खेल के कि हे ब्रह्मात्माओं, तुम इस खेल के नहीं हो, तुम तो परम धाम के हो, तुम्हारा मूल तन परम धाम में है और तुम परम धाम से ये माया का खेल देखने के लिए आए हो। याद करो निज धाम, और उस परम धाम को याद करो कि जहाँ अक्षरातीत के साथ कैसे पल पल हम उस आनंद में डूबे रहते थे। दिन क्यामत के कहे थे। श्री जी पांच दिनों के बारे में भी बताते हैं। पांच दिन कौन से? पहला ब्रज का, दूसरा रास का, तीसरा मोहम्मद साहिब का, चौथा धनी श्री देवचंद्र जी का और पांचवा श्री मेहराज के तन में बैठ के अक्षरातीत लीला करते हैं। इन पांचों दिनों के बारे में भी श्री जी सुंदर साथ को बताते हैं। दिन क्यामत के कहे थे, और कैसे कुरान के अंदर जो क्यामत के निशान वर्णित है कि जब क्यामत आएगी तो ऐसी ऐसी घटनाएं घटेगी, वो क्यामत के निशान भी हो चुके हैं। दाबतुल अर्ज नाम का जानवर प्रकट हो चुका है। जो वसीयतनामे प्रकट होने थे वो भी आ चुके हैं। सारी चर्चा श्री जी सुंदर साथ को सुनाते हैं। अरस इलाही खजाना, और उस परम धाम के अखंड खजाने को श्री जी सुंदर साथ पर उड़ेल देते हैं, यानी सब सारे भेद खोलकर सुंदर साथ को सुनाते हैं। जिन ताले लिखा सो पावही, पर कौन इसको ग्रहण करेगा जिनके भाग्य में लिखा है। क्योंकि जिनको केवल संसारिक सुखों से मतलब है वो कभी भी इस ज्ञान को ग्रहण नहीं कर पाएंगे। इस ज्ञान को वही ग्रहण कर पाएंगे जिनको हृदय में अक्षरातीत के लिए Prem है। इन चर्चा में बोलन की, और जब श्री जी चर्चा करते हैं तो काहू ना रहे मजाल, किसी को बोलने की भी आवश्यकता नहीं पड़ती है। क्योंकि जब श्री जी सारे भेदों को खोल के सुंदर साथ के सामने रख देते हैं तो कोई क्या बोलेगा बीच में। अब कहूँ आरोगन की, अब जब चर्चा समाप्त होती है, अब श्री जी भोजन का समय होता है। दो घड़ी दो पहर में, दो पहर पूरा होने में दो घड़ी बाकी है, यानी सवा ग्यारह बजे का समय है। बाई हनुमंत अरज करे, हनुमंत बाई श्री जी को अर्जी करती है कि धामधनी क्या मैं थाल थाल भोग ले आऊं। हुक्म किया हक ने, राज जी क्या हुक्म करते हैं? जाय के ल्याओ थाल। श्री जी कहते हैं कि आप थाल लेकर आइए। हुक्म हुआ श्री राज का। श्री जी कहते हैं कि मुझे आप बार बार चर्चा में क्यों भंग करते हो, क्योंकि आप सब सारी सामग्री ले आइए, मैं जैसे आप सब ले आओगे मैं यहाँ से उठकर चल दूंगा। अब श्री जी क्या हुक्म करते हैं? ल्याओ धोती पोती तेल। श्री जी कहते हैं धोती तेल इत्यादि सामग्री आप ले आओ। तब लो मोको चर्चा से, उससे पहले आप मुझे क्यों चर्चा से रोकते हो। उठत राज झीलन को। अब श्री जी चर्चा को बंद करके अब झीलना करने के लिए, स्नान करने के लिए जाते हैं। सखियाँ तेल लगावत, और कई सुंदर साथ स्नान से पहले श्री जी के शरीर की मालिश करते हैं। तेल प्रसादी बांटने, और जिस तेल से श्री जी के शरीर की मालिश की जाती है वो बचा हुआ तेल सुंदर साथ को बांट दिया जाता है। करत सेवा गंगाराम, और ये बांटने की सेवा कौन करते हैं? गंगाराम भाई करते हैं। मानक ताते जल को, मानिक बाई गर्म जल को लेकर आती है। जल समवने ल्याया, और उसमें ठंडा जल मिलाने के लिए कौन लाते हैं? गंगा राम भगवान। गंगा राम भाई और भगवान भाई गर्म जल में ठंडा जल मिलाने के लिए लेकर आते हैं। झीलन की सेवा में, अब झीलने की सेवा में झीलन रंग सुहामना, झीलन रंग सुहामना, ये गाने की सेवा कौन करते हैं? कन्नड़ भाई और गंगा राम भाई ये सेवा करते हैं। चंद्रवा ऊपर तानत, और जब श्री जी स्नान कर लेते हैं तो फिर जब श्री जी चलते हैं तो ऊपर चंद्रवा तान दिया जाता है। रुमाल ल्याई लालबाई, श्री जी जब स्नान करते हैं उस समय लालबाई रुमाल लेकर आती है। प्रेमदास शामिल रहे, लालबाई के साथ प्रेमदास जी भी इस सेवा में शामिल होते हैं। घेर के ठाड़ी रहे, और कई सुंदर साथ घेर कर खड़े होते हैं। शोभादास झीलन में, और शोभादास जब श्री जी झीलना करते हैं उस जल में शोभादास अपने आप को लोटपोट कर देते हैं, क्योंकि एक भाव है सुंदर साथ के हृदय में कि ये अक्षरातीत है। तन को जब हम देखेंगे तो तन के अवगुण भी सामने आते हैं, लेकिन सुंदर साथ तन को नहीं देख रहा है, सुंदर साथ को एक अक्षरातीत दिखाई पड़ रहा है। और इसीलिए सब सुंदर साथ अपने आप को प्रेम में डुबोकर सेवा कर रहे हैं।
निर्गुण भेख रहते, शोभादास जी जब श्री जी झीलना करते हैं तो लोट पोट हो जाते हैं और अपने आप को निर्गुण भेष में रखते हैं। नफस के दुश्मन, नफस यानी इंद्रियों की चाहना, और इसके दुश्मन कौन है? सुंदर साथ। संसार को देखो, संसार क्या है? सारा संसार केवल इन इंद्रियों के सुखों के पीछे भाग रहा है। आप कहीं भी जाओगे तो यही दिखेगा, इंद्रियों के सुख, जिसमें आज दुनिया रची रची पची है। लेकिन एक अक्षरातीत को अपना प्रियतम मानने वाले सुंदर साथ को इंद्रियों के सुखों से कोई मतलब नहीं है। क्या कहा? नफस, नफ्स के दुश्मन, इंद्रियों की चाहनाओं के दुश्मन कौन है? सुंदर साथ। उनको संसार के सुख नहीं चाहिए। जो खाने को मिल गया, जैसा भी मिल गया वो खा लिया, जो पहनने को मिल गया वो पहन लिया, जैसी भी स्थिति है, कोई किसी के हृदय में कोई शिकायत नहीं है। बस एक ही लगन है कि कैसे हम सुंदर साथ की सेवा करें, कैसे चर्चा सुन के या कैसे अक्षरातीत को रिझाएं। यही भाव लेकर सारे सुंदर साथ यहाँ पर लगे हुए हैं। केशवदास बानी ले बाँचत, केशव भाई बानी को बाँचते हैं। लालदास कुरान की, केशवदास जी कई संतों की वाणी को बाँचते हैं और लालदास जी क्या पढ़ते हैं? कुरान पढ़ते हैं। महाराजा दो थुर में, और जब छत्रसाल जी आते हैं तो छत्रसाल जी श्री जी को सोल उड़ाते हैं। पीयू पावड़े चलत, और श्री जी पावड़े के ऊपर चलकर जाते हैं। पन ही जोड़े जड़ाव की, खड़ाव, जब श्री जी चलते हैं तो खड़ाव आगे रखने की सेवा कौन करते हैं? वल्लभ भाई। दोना पातर बनावत, सुंदर साथ को भोजन कराना है तो दोने और पत्तल बनाने की सेवा भी सुंदर साथ करते हैं। ए जो खेमदास, खेमदास भाई करते हैं ये सेवा। थाल ऊपर चंद्रवा, जब श्री जी स्नान कर लिए होते हैं तो जब थाल भोग लेकर आते हैं सुंदर साथ, तो बैजूराज बीच में थाल लेकर चलती है। चार सुंदर साथ चद्दर से ऊपर चारों कोने पकड़कर चंद्रवा करके चलते हैं। थाल बड़ी रुपए की, थाली किसकी है? चांदी की। आस बाई बनाई कर हेत, वो लालदास जी ने बनाई थी। धोए रुमाल सो पोंछ के, जिसको धो करके फिर रुमाल से पोंछा जा पोंछा जाता है।
और राजभोग थाल में, राजभोग को थाल के अंदर रखा जाता है। श्री बाई जी आवत आरोगावने, बाईजूराज श्री जी को आरोगाने के लिए आती है। गादी बिहारी दास धरे, श्री जी के विराजमान होने से पहले गादी आदि बिछाने की सेवा बिहारी दास जी करते हैं। इत खम्मा ललिता बोलत, और जैसे श्री जी आते हैं तो ललिता सखी क्या बोलती है, खम्मा, नहीं धामधनी सबका मंगल करे। कन्नड़ इनके साथ, और ललिता के साथ कन्नड़ भाई भी होते हैं, कभी परमानंद भाई भी होते हैं और कभी गंगाराम भाई भी होते हैं। थाल धरी ता ऊपर, जो बिहारी दास जी ने गद्दा बिछाया उसके ऊपर थाल रखी जाती है। लई मानक चिलमची, मानिक भाई चिलमची लेकर आते हैं और श्री जी को हाथ धुलवाते हैं। सैयन मिलावे गिरो से, और सब सुंदर साथ आवत आरोगने थाल, सुंदर साथ भी यहाँ थाल आरोगने के लिए आ जाते हैं। जब श्री जी भोजन आरोग रहे होते हैं, कई सुंदर साथ जैसे कई कटोरे में तो भोजन लेकर आते हैं, उसमें भी बीच में कोई कुछ लेकर आ रहा है, कोई कुछ लेकर आ रहा है। सब चाहते हैं कि हम श्री जी को ये आरोगाए, हम श्री जी को ये आरोगाए। जब श्री जी भोजन आरोग लेते हैं तो सबसे पहले वो प्रसाद महिला सुंदर साथ को बांट दिया जाता है और बाकी बचा हुआ सुंदर साथ सब सुंदर साथ को प्रसाद दे दिया जाता है। राजा राम हेत सो पावे इनको स्वाद। राजा राम भाई जो मेड़ता के सुंदर साथ है, राजा राम भाई और झांझन भाई ये मेड़ता के सुंदर साथ है। और मेड़ता से लेकर पन्ना तक की सारी सेवा उन सुंदर साथ की होती है। जिस सुंदर साथ को वस्त्र, भोजन, ये सारा खर्चा वही सुंदर साथ देते हैं। जब श्री जी का प्रसाद सुंदर साथ को बांट दिया जाता है तो इसका स्वाद राजा राम भाई और झांझन भाई को भी मिलता है। उनको अनुभूति होती है कि धामधनी का प्रसाद हमें मिल गया है। और उन सुंदर साथ ने जिनकी फैक्ट्रियाँ थी बड़ी बड़ी, जिन्होंने श्री जी को कहा था कि श्री जी हमसे ये संसार का कार्य नहीं होगा, लेकिन श्री जी ने आदेश दिया था कि राजा राम और झांझन भाई आपको ये कार्य करना पड़ेगा, सुंदर साथ की सेवा के लिए कार्य करना पड़ेगा। अब ये तुम्हारा नहीं है, अक्षरातीत का है, लेकिन और इससे जो भी धन आता है वो सुंदर साथ की सेवा में खर्च करना है। और तभी से उन सुंदर साथ ने उससे जो भी धन आता है सारा धन सुंदर साथ की सेवा में ही लगाते हैं। वही राजा राम भाई को ये प्रसाद के स्वाद की अनुभूति होती है। जल अध बीच में देवे छबीलदास। श्री जी जब आरोगते हैं उस समय बीच में जल भी ग्रहण करते हैं। पीकदानी तले धरत, पीकदानी जैसे पीकदानी को वल्लभ भाई नीचे रखते हैं। हजूर हमेशा दोए रहे पिकदान, और दोनों तरफ दो पिकदानी रखी होती है। मयाराम आवत, इस समय मयाराम भाई भी आते हैं। क्या करते हैं, चिप्पी में चने लेकर आते हैं। चिप्पी उसको कहते हैं जैसे नारियल के अंदर का जो वो गुदा होता है उसको निकाल दिया जाता है, उसको बर्तन के रूप में प्रयोग किया जाता है जिसको चिप्पी कहते हैं। तो मयाराम भाई चिप्पी में चने लेकर आते हैं। दूध दधी शिखरन, दूध दधी और श्रीखंड। श्री बाईजी अरोगावत कर हेत, और श्री बाईजीराज बहुत प्रेम से श्री जी को आरोगाती हैं। जब श्री जी आरोग रहे होते हैं, कई सुंदर साथ सामने खड़े होते हैं कि धामधनी सब कटोरियाँ लेकर खड़े होते हैं। श्री जी सबके कटोरी में से थोड़ा थोड़ा ग्रहण करते हैं ताकि किसी को ये न लगे कि धामधनी ने मेरा मेरी कटोरी से नहीं लिया। अक्षरातीत सबकी भावनाओं को रखते हैं। अपने छत्रसाल जी की प्रसंग में जब सुना था कि जब छत्रसाल जी अपनी पाग बिछाते हैं, क्योंकि पहले मझली रानी अपनी साड़ी बिछाने को तैयार होती है तो छत्रसाल जी उनको मना करते हैं, और जब छत्रसाल जी पाग बिछाते हैं तो पाग कुछ कम पड़ती है। जैसे पाग कम पड़ती है श्री जी मझली रानी को इशारा करते हैं। जब मझली रानी ये देखती है तो मझली रानी की आंखों में आंसू आ जाते हैं कि धामधनी आप हमारी भावनाओं को कितना समझते हैं और आप हमारी भावनाओं का कितना मान रखते हैं। यहाँ पर भी श्री जी सब सुंदर साथ की भावनाओं को समझते हैं और सबका मान रखने के लिए सबकी कटोरी में से कुछ न कुछ अवश्य ग्रहण करते हैं। अब यहाँ पर समय पूरा होता है। कल चर्चा होगी तीसरे पहर की और आगे जो भी पहर आएगा उसकी चर्चा कल होगी। अब यहाँ चौपाई दोहराएंगे। महामत कहे ए साथ जी, ए बात बड़ी बुजुर्ग, एक जरा मैं न कह सकूं, लाल कया गजे माफक, लाल कया गजे माफक। बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री Satguru महाराज की जय। Pranam Ji.